हमारी मेन कैरिक्टर जूलिया डेविड के प्यार में पढ़ती है डेविड की वाइफ जूलिया का लाइफ बरबात करना चाहती है क्योंकि वो अभी भी डेविड से प्यार करती है हलो फ्रेंड्स, आज के हमारी मुवी अनफर्गटेबल 2017 की एक ठ्रिलर हॉलिवड मुवी है वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहते है अगर आप कोई वीडियो चलगता है तो प्लीस इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा कमेंट भी कर दीजे जैसे जानों को सपोर्ट मिलता है अब बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें जूलिया पुलीस टेशन में दिखाई जाती है पुलीस ओफिसरों से कहते है तीन साल पहले तुमारे हस्बन ने तुम्हें बहुत मारा था इस वज़े से उसे सजा भी हुई थी उसके खिलाव एक रिस्ट्रेनिंग ओर्डर था थोड़े दिनों पहले वह खतम हो गया और फिर तुम दोनों फिर से एक दुसरे से मिलने लग गए उसने तुमें इतनी दकलीव दी थी तो फिर क्यों तुम उसके साथ रहती थी जुलिया का घर पर उसके एक सजबन की बॉड़ी मिली है पुलिस को लगता है कि जुलिया नहीं उसका मर्डर किया है पुलिस कह रहे थे हैं कि जुलिया अभे भी उससे बात करती है जुलिया को इसके बारे में कोई भी आइडिया नहीं है उन्हें समझाने की कोशिश करती है कि उसे सेट अप किया गया है इसके बाद मूवी एक फ्लैश बैक में स्टार्ट होती है जुलिया अभ अपना जॉब छोड़कर अपने फियांसे के साथ रहने के लिए एक नए शेहर में जाने वाली है यहाँ बर उसके एक बेस फ्रेंड है इसका नाम में एली जुलिया बहुती नर्वस थी तो एली उसे कहती है सब कुछ ठीक हो जाएगा तुम्हारे लास्ट मैरेज की तरह थोड़ा भी नहीं होगा तुम्हें अब लाइफ में जो भी खुश्या मिल रही है यह सब तुम डिजर्व करते हो जुलिया का एक सजबन यह बहुती अब्यूस हो था यह उसे मारा करता था इसे के बारे में उसकी फ्रेंड यह कह रही थी इसके बाद हम जुलिया और डेविड को बेड में देख सकते हैं दुनों इक दुसरे के साथ इंटिमेट हो रहे थे जुलिया कहती है हमें जल्दी से रेडी होना पड़ेगा आज तुम्हारी बेटी भी घर पर आने वाली है डेविडी एक्चन में परिवएस में शादी हो गई थी उसे एक बच्ची भी है उसने अपनी वाइफ को डिवास दे दिया है डेविड की वाइफ का नाम टेशा है जो हमारी और एक में क्यारेक्टर है नेक सिन में टेसा अपनी बेटी के बाल बनाते हुए हम देख सकते हैं टेसा अपनी बेटी से गयती है अगर तुमने मुझे मिस किया तो डाडी को बता देना वो तुमें घर लेकर आएंगे इनकी बेटी का नाम लीली है एसा फिर लीली को डेविट के पास छोड़ देती है उसका जो भी रूटिन है ये सब सही से उसे समझा देती है जुलिया अभे अभी डेविट के साथ रहने के लिए आई है तो उसे हो गूड लग करती है रात में जब डेविट लीली को सुला रहा था तो उसके blanket change हो गए है उसका पुराना जो blanket था यहीं वो मांगती है नेक्स डे जुलिया को एक लिटर मिलता है उसके एक सजबन का returning order अब expire हो चुका है यानि कि जुलिया के एक सजबन को court order मिला था यो जुलिया के आसपास कहीं भी नहीं दिख सकता अब ये order expire हो चुका है जुलिया ये देखकर disturb हो जाती है अब वो लिली के साथ lunch करने ही वाली थी तब ये टेसा उसे visit करती है लिली के school का जो भी time devil है वो कहती है तो मैं facebook पर मिल जाएगा जुलिया कहती है मैं facebook पर नहीं हूँ टेसा उसे डेविड का account यूज करने के लिए कहती है ये दोनों बात कर रही थी तब लिली इनके पास आगे लिली जुलिया से जित करती है मदर को भी हमारे साथ lunch करने दो ये जब lunch कर रहे होते हैं तो लिली को जुलिया का खाना पसंद नहीं आता टेसा उसके लिए अलग कुछ बना कर देती है रात में उसे लोरी सुनाती है और अच्छे से सुला देती है अब टेसा यहां से जा रही थी तो जुलिया को कहती है ये थैंक्यो मुझे lunch करने देने के लिए जुलिया कहती है तुम जीस चीस से गुजर रही हो ये सब कुछ मैं समझ सकती हो टेसा कहती है तुम्हे कुछ भी समझ में नहीं आएगा वो जुलिया को हेट कर दिया रात में जुलिया को नीन नहीं आ रही थी जब वो लीविंग रूम में आई तो उसे लगा कि उसकी खिड़की में कौन है वो डर गए थी अचानक से कोई दर्वाजा खोलने लग गया दर्वाजा खुला तो ये डिवीड ही था डिवीड ने नोटिस किया कि जुलिया बहुत ही डरी हुई है ये उसे पूछता है कि क्या हुआ जुलिया के दिक कोई भी प्रॉलम नहीं है आज जो भी हुआ यानि कि टेसा आई थी ये सब वो डिवीड को बताती है लिली को जुलिया का खाना पसंद नहीं आया था तो डिवीड कहता है कि उसे भी आदोत पढ़ने में जरा वक लगेगा सब कुछ ठीक हो जाएगा जुलिया का बचपन सही से नहीं था वो लिली को अच्छा बचपन देना चाहती है इसके लिए वो बहुत ट्राय करती है वो अच्छे से रूटीन में लग जाती है एक दिन वो इस सब से फ्रस्टेट हो गई थी अपने फ्रेंड को कॉल लगाती है कहती है मुझे लगता है कि टेसा से मैं उसकी फैमिली चीन रही हूँ उसकी फ्रेंड कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है तुमारे आने से पहले ही उनकी फैमिली डूट गई थी इस सब सिचुएशन का तुम ज़्यादा स्टेस मतलो अपना करियर अपना जॉब ये भी तो चीज़े है जिन पर तुम फोकस कर सकती हो डिविड और जुलिया अब शादी करने वाले हैं तो जुलिया अच्छा सा वेडिंग ड्रेस देख रही थी जिस शौब में हो गई इसी शौब से टेसा भी अपना ड्रेस भाय करती है ये एक छोटा सा टाउन है तो इस शौब के पर को भी जुलिया के बारे में पता है शादी की नियोज लिली को कैसी देनी है ये जुलिया और डेविड वंडर करते है डेविड केहता है कि लिली को तुमारी आदत होने दो उसके बाद हम उसे बता देंगे ये दोनों लिली का स्कूल में परफार्मस देखने के लिए आये हुए थे यहाँ पर टेसा भी थी जब लिली को ये लेकर जाते हैं तो टेसा को बहुत ही बुरा रगता है नेकसिन में हम देखते हैं डेविड ने एक बियर की कमपणी डाली है इसकी इनौक्रेशन है एक्चुल में डेविड कुछ अलग जॉब करता था ये सब छोटकर अपना ड्रीम परश्यू करने के लिए इस टाउन में वो आया हुआ है वो बहुत ही खोश है कि उसके सब ड्रीम अब रियालिटी हो रहे हैं यहाँ पर टेसा भी स्पीश देती है उसे डेविड के आइडियास अच्छे नहीं लगे थे पर वो हमेशा डेविड पर ट्रस्ट करती थी थोड़े टाइम बात डेविड और जूलिया डांस कर रहे थे टेसा यह देखकर बहुत ही जेलस होती है जूलिया का फोन उसके पास ही पड़ा था और इस फोन पर जूलिया की फ्रेंड का मैसेज आता है इस मैसेज में लिखा है कि तो में बहुत ही अच्छा सा ट्रेस मिलेगा सिर्फ ढूंदती रहना इससे टेसा को पता चल जाता है कि जूलिया और डिविड की अब शादी होने वाली है इस चीज से वो बहुत ही डिस्टब हो गे एक आदमी ने टेसा को पार्टी में अप्रोच किया जिसके साथ वो पार्की में जाकर इंटिमेट हो जाती है टेसा ने जूलिया का फोन चुरा लिया था वो जूलिया का पूरा फोन चेक कर दिया इसमें उसे पता चलता है जूलिया का एक सजबंड था उसके खिलाफ उसके पास एक रिस्टेंडिंग ओर्डर है अगले दिन वो डेविड के पास आए उसे कहती है कि तुम जुलिया से शादी करने वाले हो और तुम्हें उसके बार में पता ही क्या है क्या तुम्हें नहीं लगता यह सब जल्दी जल्दी हो रहा है डेविड कहता है कि ऐसा कोजवें नहीं है वो जुलिया को पूरी तरीके से जानता है और टेसा से उसे शादी करने के लिए वो परमीशन नहीं लेने वाला टेसा कहती है कि जुलिया हमारी बेटी का सही से खैल नहीं रख पाएगी उस दिन पुराना ब्लैंकेट उसे जुलिया ने दे दिया था इस वज़े से उसे रहा जाग गई थी डेविड कहता है हम इस सब जिसों को फिगर आउट कर लेंगे कोई भी प्रॉल्लम नहीं है घर जाते वक टेसा ने जुलिया को जो फोन चुराय हुआ था ये डेविड के गाड़ी में वो फेक देती है ये नहीं किसी को शक भी ना जाए एक दिन टेसा अपनी बेटी के बाल बना रही थी उसे बुशती है कि मैं और फादर जब एक साथ रहते थे क्या तुम्हें अच्छा लगता था लेली कहती है कि मुझे जादा कुछ याद नहीं है आज टेसा की मदर भी उसे मिलने के लिए आई हुई थी उसकी मदर उसे समझाने की कोशिश करती है कि तुम्हें भी किसे और से अब शादी कर लेनी चाहिए अच्छे से शादी करने के लिए तुम्हारे पास अब बहुत ही कम टाइम है ऐसा इसके लिए मान नहीं रही उसकी मदर कहती है मैं तुम्हें बताया था डेविड के साथ तुम अच्छे से रहो मैं सिर्फ तुम्हें खुश देखना चाहती हो ऐसा डेविड और जुलिया के एक साथ फोटो देखकर बहुत रोती है जुलिया को एक अनानमेस नंबर से कॉल आना स्टार्ट हो गया है इसे वह बहुत डर रही है क्योंकि उससे लगता है कि उसके एक सजबन के कॉल से है इस कॉल पर कोई कुछ भी नहीं बोलता रात में हम देखते हैं इसा जुलिया का फेक प्रोफाइल क्रियेट करती है एक दिन जब जुलिया शावर ले रही थे उसके घर में कोई आया हुआ था वो जुलिया के रिंग डेविड की वाच चुरा कर वहाँ से चला गया जुलिया को लगा कि घर में कोई है तो बाहर देखने के लिए आई तो वहाँ फूल होती है गुसा होकर वो भी वहाँ से चली गई जुलिया को जो फूल मिले थे इसे ट्रैक करने की वो कोशिश करती है पर एनानोमसली उसे सेंड किये गए थे रात में जुलिया को फिर से नीन नहीं आती है वो वरी कर रही है कि उसका एक सजमन फिर से उसे ठून लेगा वो कहती है कि डेविड मुझे बहुत ही स्टॉंग उमन समझता है अगर उसे मेरे एक सजबंड के बारे में पता चला तो मुझे वो वीक समझ सकता है यह उसे नहीं चाहिए लेसा ने अब जुलिया के नाम से फेस्बूक पर अकाउंट कर दिया है इसी अकाउंट से जुलिया क एक सजबंड को कॉंटैक करती है उसे चैटिंग करना स्थार्ट करते थीए जब जुलिया और टेसा एक दुसरे से फिर से मिलते है तो अपलॉजाइस करते है इन्होंने एक दूसरे से जो भी किया तो दोनों को बुरा लग रहा था जेसा केती है कि चलो आज हम लंज करते ह तैसा confess करती है मेरे और डिवीड की बीच में जूबी हुआ यह सब मेरी ही गलती थी मैंने उस पर सिर्फ एक ही बार चीट किया था पर फिर भी उसे बहुत ही पुरा लगा जब वो तुमारे साथ होता है तो मुझे खुश लगता है हम दोनों जब एक साथ थे तो हमारी रिलिशन्शिप बहुत ही फिजीकल थी हम कभी भी टाइम या जगा नहीं देखते थे कही पर भी इंटिमेट हो जाते थे तैसा है जुली को जलाने के लिए कह रही थे इससे जुलिया बहुत ही डिस्टब हो गई निकसिन में हम देखते हैं एक इवेंट चल रहा था डिविट भी इस इवेंट में अपनी बियर शो कर रहा था जुल्या और लिली जब इस इवेंट में बहुच है तो जुल्या को एक कॉल आया एक कॉल और पिक अप करती है पर अचानक से उसके पास से लीली कायप हो गए उसे वो हर जगा ढूंडने की कोशिश करती है पर उसे कही भी नहीं मिलती वो जल्दी से भाग कर डेविड की पास गए ये दोनों उसे ढूंडने लग गए टेसा भी इस इविट में आई होई थी तब फाइनली उसने लीली को ढूंड लिया जुलिया ने लीली को गुम कर दिया तो इस पर वो बहुत ही नाराज थी डेविड भी जुलिया बार नाराज हो गया उससे पुछता है कि आज कल तुमारा चल क्या रहा है तुम अपनी रिंग क्यों ने पहन रही जुलिया कहती है मैंने नाइट स्रैंड पर रखी थी पर अचानाक से हो गायब होगे वो घर में होगी उससे ढूंड रही हो तेसा ने डेविड को जुलिया को फुल मिले थे ये भी बताया था तो डेविड बुछता है कि मैं फुल किसने दिये थे जुलिया कहती है उन फुलो को ट्रैक करने की मैंने कोशिश की पर मुझे किसी का भी बता नहीं मिला वो डेविड से यह थी है इस सब जीज़े ठीक करने की मैं कोशिश करूंगी इसके बाद नेकसिन में हम देखते है कि टेसा लिली को होर्स राइटिंग की प्रैक्टिस करवा रही थी एक बड़ा सो होर्स लिली को राइड करने के लिए फोर्स कर रही थी जुलिया यहाँ बार लिली को लेने के लिए आई लिली डर रही थी तो जुलिया उसे कहती है अगर तुम्हें नहीं राइड करना तो तुम मेरे साथ आ सकती हो कोई भी तुम्हें फोर्स नहीं करने वाला रेसा इस पर चीट गे और Lily को फोर्स कर रही थे जुलिया मानी नहीं और Lily को अपने साथ लेकर के वो गाड़ी में लीली को समझाती है कि कभी भी लोगों को तुम पर पावर मत करने देना तुम्हें जो सही लगे यही तुम्हें करना चाहिए ऐसा ने डेविड को कहा था कि जब उसने लीली को ढूंडा तो एक अंजान आदमी के साथ थी जुलिया लीली से पुछती है कि वो आदमी कौन था लीली कहती है ऐसा कोई भी नहीं था एक दिन डेविड और जुलिया अपने कली के साथ डिनर कर रहे थे ऐसा ने कहा था कि डेविड के साथ मेरी रिलेशनशिप बहुत ही फिजिकल थी यह बात जुलिया अपने माइंड से निकाल नहीं पाई है वो तुरन डेविड को लेकर बेडरू में आती है उसके साथ इंटिमेट हो जाती है उसे डेविड के साथ उसी तरीके से वाइल्ड इंटिमसी चाहिए है अब नेक सिन में हम देखते है कि जब लीली फिर से टेसा के पास आई तो उस पर वो बहुत ही नाराज थी वो कहती है तुमने मेरी बात नहीं मानी As a punishment उसके सब बाल वो काट देती है जुलिया जब काम कर रही थी तभी उसके एकसरज़वन का उसे मेल आया इसमें उसने लिखा है कि मैं तुम्हें मिस कर रहा हूँ यह देखकर वो बहुत ही डर गए धोड़ी देर में टेसा लीली को छोड़ने के लिए आई जुलिया ने नोटिस किया टेसा के बाल कट चुके है और वो बहुत ही अफसेट है जुलिया टेसा को कहती है कै तुमने उसे पनीश किया है तुम इस तरह से कुछ भी नहीं कर सकती है मुझे पता है कि situation difficult है पर तुम मेंसे और भी hard बना रही हो इनका जगडा चल रहा था तब डेविड के नीचे से आने का आवाज आया टेसा नाटक करती है चिलाने लग जाती है कहती कि प्लीज मुझे मत मारो यह कहकर वो अपने आप से सीडियो से नीचे गिरती है डेविड को लगता है कि जुलिया ने ही टेसा को पुश किया डेविड फिर टेसा को डॉक्टर के पास लेकर आया रात में वो जुलिया से बात करता है जुलिया उसे जो भी हुआ यह सब को सही से समझा रही थी डेविड उस पर विल्यू नहीं कर रहा था जुलिया कहती है उसने तुमें जोड दिया था तुम पर छीट किया था तुम उस पर क्यों विल्यू कर रहे हो डेविड कहता है तुम्में और टेसा में जो भी दुश्मनी है ये तुम्में भूल जानी पड़ेगी मैं अब तुम्हारे साथ हूँ और तुमसे शादी करना चाता हूँ बास में जो हुआ ये अब मैटर नहीं करता टेसा ने जो किया, इससे जूलिया बहुत डर गही थी वो फिर अपने फ्रेंड को कौल करती है उसकी फ्रेंड और वो मिलकर, जूलिया की सब हिस्ट्री निकालते है इस हिस्ट्री से उन्हें पता चलता है डेसा जब छुटी थी तो उसने अपने फादर की घर को आग लगा दी थी डेसा की फादर उसे और उसकी मदर को चोड़ कर किसी और हाउस में रह रहे थे जूलिया की फ्रेंड उसे यह दिये यह सब बात तुमें डेविड को पतानी चाहिए इस शेहर से दुम दोनों चले जाओ, यह बहुत ही डेंजरस हो सकता है जूलिया की फ्रेंड फेज चली गे, जूलिया जब अकेली घर में थी तो अचानक से उसका एक सस्बंड वहा आ जाता है वो बहुत ही डर गी, उसे कहती कि मेरा हस्बंड कभी भी घर पर आ सकता है क्याता है कि तुमने ही तो मुझे बुलाया था जुलिया को इस सब कूछ समझ बेने आता बाद में फिग्र आउट करती है कि टैसा नहीं उसे कॉल किया होगा एक सजबन जुलिया को मिस्ट करता था तो उसे हाq कर लेता है उसे दूर जाने के लिए एक चाको से उस पर वो वार करती है एक सजबंड फिर से जुलिया को बहुत मारता है वो फिर इसी चाको से उसके पेर पर वार करकर जल्दी से वहाँ से भाग जाती है ये जो भी सब हो रहा था तैसा इस पर नजर ही रख रही थी वो फिर घर के अंदर आई वो एक सजबंड से गहती है तुमने इस situation को हाथ से जाने दिया ये समझ जाता है कि उससे चैट करने वाली टेसा ही थी टेसा फिर चाको लेकर उसे मार डालती है इसके बाद मूवी का जो फर्स सेन था जानी कि पुलीस जुलिया को इंडरेगेट कर रहे है ये आता है पुलीस अब जुलिया पर ही शक करते है कि उसनी अपने हस्बन को मार डाला चाको पर जुलिया के फिंगर प्रिंट से फेस्बूक पर जुलिया के प्रोफाइल से ऐसा उसके एकस असजबन से बात करती थी इससे प्रूब होता है कि जुलिया और उसका एकससबन एक दुसरे के कॉन्टेक में थे इस चैट से ये भी जलता है, जूलिया ने अपने एक सस्वर्ण को उसे मिलने के लिए भुलाय बुलाय हुआ था जूलिया पुलीस को टेसा के बारे में बताती है कहती है, यह उज्ञा फसाया जा रहा है जूलिया पर वो बिलिव नहीं करती है इसके बाद डेविड पुलीस टेशन में जुलिया से मिलने के लिए आया कहता है जो भी हुआ हम इस सब से लड़ेंगे तुम कुछ भी वरी मत करो डेविड से फिर पुलीस बात करते है कहता है कि जुलिया अपने एक्स बॉइफरेंड के साथ भाग जाने वाली थी उसे वो कोछ चाइट्स दिखाते है इस चाइट्स से डेविड को पता जलता है कि जुलिया अपने बॉइफरेंड के साथ उसके सब कोई चीजे बेज़ कर भाग जाने वाली थी डेविड को इस पर विलिव नहीं आता पुलिस से यहता है यह बहुत ही अजीब सा सब कुछ लग रहा है जुलिया की खिलाव जो भी सबूत है कोई प्लांट कर सकता है इसी वज़े से पुलिस उसे जाने देते हैं रात में डेविड टेसा के पास आया हुआ था उसने वहाँ देखा कि टेसा गलवस जला रही है डेविड ने टेसा के पास जुलिया की रिंग भी नूटिस की उसे सब कुछ पता जल गया कि जुलिया जो कह रही थी यह सब कुछ सच था टेसा ने ही murder किया है डेविड कहता है तुम्हें help की जरूरत है वो अब लीली को घर लेकर जाने वाला था तबी टेसा एक डंडे से उसके सरवर वार करती है वो बेहोश हो गया जुलिया जो free हुए तो वो directly डेविड को ढूंती हुए टेसा के पास आती है टेसा उपर की कमरे में थी तो डेविड को नीचे पढ़ा हुआ जुलिया नोटिस कर दिया वो पुलिस को कौन लगा रही थी तबी टेसा फोन का connection काट देती है वो जुलिया से कहती है कि ये मेरा घर है, मेरी लाइफ है तुमने ये सब कुछ मुझसे चीन लिया टेसा जुलिया को मारने लग जाती है कहती है, तुमारे एक सस्बन ने तुमें इतना हर्ट किया था पर फिर भी तुमने उसे जाने दिया तुम बहुत ही वीक हो जुलिया अब इस पर बहुत ही जादा चीड़ गई कहती है, मैं वीक थी अब मैं नहीं रहूंगी वो जुलिया से लड़ने लग जाती है उसके हाथ में चाको आ गया था टेसा वो कहती है, जल्दी से तुम यहाँ से चली जाओ टेसा ने फिर रेलाइस किया कि वो क्या बन चुकी है उसने जो भी किया, उसे बहुत गलत लगता है जुलिया के हाथ में चाको था उसका हाथ पकड़ गर, वो खुद को ही इंजोर कर डाल दिया वो जुलिया से गहती है कि लिली को मेरे बारे में पता नहीं चलने देना वो मुझे अच्छी समझती थी तो मेरी अच्छी मेमरीज उसे याद दिलाना तेसा मरने वाली थी तो जुलिया उसे प्रॉमिस कर दिया इसके बाद टेसा की डेथ हो गई डेविड को हस्पिटल में ले जाया गया जो भी सब इंसिटन्ट हुआ ये सब पुलिस को बताया जाता है ये केस फिर क्लोज हो जाती है डेविड जब ठीक होता है तो ये सब बैड मेमरीज भुलाने के लिए एक नए शेहर में शिफ्ट हो चुके है लिली, डेविड और जुलिया इनके एक बहुत ही ब्यूटिफुल जी फैमिली बन जाती है ये सब बहुत ही खुश थे पर एक दिन टेसा की मदर इन्हें विजिट करने के लिए आई टेसा के मदर के लोग से पता चलता है या वो जुलिया से बदला लेने वाली है इस क्लिफ हैंगर के बावजुद मुझे मूवी कम्प्रिट लगती है इस मुवी में जुलिया के एक सजबन ने उसे बहुत ही तकलीव दी थी उसे मारा करता था और जुलिया सेहन करती थी जब उसके एक सजबन को उसने छोड़ दिया डेविड के साथ वो रहने लग गए तब टेसा उसकी लाइफ में आई जिस तरीके से जुलिया को उसका एक सजबन मैनुपलेट करता था उसी तरीके से टेसा भी करने लग गए फाइनली जुलिया सब मैंटर्स अपने खुद के हाथ में ली थी है मुवी के लास में वो स्ट्रॉंक बन चुकी है अब उसे कोई भी प्रॉल्म है इसे वो डट कर सामना करेगी इसे एक नोट पर आज के वीडियो हम खतम करते हैं अब आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहता हूँ इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल नोट वेशन आइकोन दवाने में मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया है